जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुंभ राशि के बारे में, कुछ ऐसी बातों के बारे में जो कड़वी हैं लेकिन सच्ची हैं। और अगर आप जीवन में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं तो आपको इन बातों को जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि कुछ ऐसी बातें होती हैं हमारे जीवन में जो हम सही समझते हैं और वो सही होती भी हैं, लेकिन उनके आधार पर अगर उन बातों को आप अपने जीवन में देखें तो वो बातें आपके जीवन में आपको कई बार पीछे की तरफ लेकर चली जाती हैं, कामयाब नहीं होने देती हैं। वो आपकी जो खूबियां हैं वो आपके लिए कुछ नेगेटिव रोल लेकर आ जाती हैं। तो आज इसी वीडियो में हम इन बातों पर बात करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और जुड़ जाएं चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो देखिए, कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले लोगों का जो पहला अक्षर होता है, किस नाम से होती है कुंभ राशि, तो एक तो सा, सी, सु, से, सो, सा, इन नामों से जिनका नाम शुरू होता है, और दूसरा है गा, गु, गे, गो, इन शब्दों से जिनका नाम शुरू होता है, इन अक्षर से, तो उनकी जो राशि होती है वो कुंभ राशि होती है। अब कुंभ राशि ये अपने आप में एक बुद्धिमान राशि है। कुंभ राशि का जो एक सिंबल है, सिंबल हम उसको कह सकते हैं, तो ये बुद्धिमान मनुष्यों की कैटेगरी में आते हैं। ये आप बिल्कुल समझ लीजिए कि आप एक बुद्धिमान राशि हैं, बुद्धिमान व्यक्ति हैं। तो ऐसा आप अपने जीवन में ऐसी कौन सी बातें होती हैं जो आपको पीछे लेकर जाती हैं, जो आपके लिए जाननी बहुत जरूरी है। तो आप अगर खुद को देखें, आप कुंभ राशि के जातक हैं या आपके आसपास कोई कुंभ राशि के जातक हैं, तो आप देखेंगे कि ये बुद्धिमान तो हैं ही और इनमें बड़ी खासियत होती है। ऐसी खासियत इनमें होती है जो बाकी राशियों में कम देखने को मिलती हैं। बेशक ये कुछ भी अपने जीवन में चीजों को महसूस करते हैं और इनके जीवन में चाहे कैसी भी परिस्थितियां होती हैं, इन्हें परिस्थितियों को संभालना आता है, शांति बनाए रखना आता है और बड़ी समझदारी से चीजों को ये अपने हिसाब से उनको केंद्रित कर पाते हैं, उन, उन पर काम कर पाते हैं। मानवता वाली राशि कुंभ राशि होती है। मानवता रखना बहुत अच्छी बात है कि आप लोगों की मदद करना चाहते हैं, और ये एक ऐसी राशि, क्योंकि ये शनि की राशि है, तो लोगों की मदद करना आपका पहला काम होता है। अगर कोई मुसीबत में है तो कुंभ राशि का जातक उसकी मदद करते हुए आपको जरूर दिखेगा। दोस्तों के दोस्त, परिवार में भी और दोस्तों में भी, अगर किसी को काम की जरूरत है और आप किसी कुंभ राशि के जातक को जानते हैं और जान पहचान है, दोस्त है, जैसे भी हैं, तो वो आपके काम के लिए हमेशा तैयार रहेंगे, आपके साथ चलने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। और ये चीजें लाइफ में आपको कुछ चीजें तो आपके लिए अच्छी कर देती हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जहाँ ये चीजें बड़ी दुखदाई हो जाती हैं, क्योंकि जब आपको उनकी आवश्यकता होती है तब आपको उनका साथ नहीं मिलता है, तब आपको उनका सपोर्ट नहीं मिलता है, जो आपके लिए कई बार इस नेगेटिविटी का कारण बन जाती है। और देखिए, कुंभ राशि के जो जातक होते हैं, एक बहुत बड़ी इनकी जो कमजोरी है वो इनका गुण भी है और वो इनकी कमजोरी भी है। तो ये जो जातक होते हैं बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसानी से व्यक्ति पर भरोसा कर लेते हैं, किसी पर भी बहुत आसानी से भरोसा कर लेते हैं, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति इनके सामने भावुक होकर आ जाए ना तो ये तुरंत उस पर भरोसा कर लेंगे। और ये आपकी एक पॉजिटिव चीज भी है कि आप लोगों को समझते हैं या आप, ये आपकी मानवता को दिखाता है। लेकिन ये जो आपकी एक भरोसा करने की चीज है, ये आपको जीवन में कई बार दुख देती है, कई बार ये आपको हानि की तरफ लेकर जाती है, कई बार ये आपको जीवन में पीछे धकेल देती है। आपका लोगों पर विश्वास करना और लोगों का आपको धोखा देना, और ऐसा आपने जीवन में देखा भी होगा अपने ऊपर कि आपको अपनों ने ही धोखा दिया, अपने दोस्तों ने धोखा दिया, जान पहचान वालों ने धोखा दिया और आपने उन पर भरोसा किया, और इसी वजह से आप जो आप आगे पहुँचने वाले थे, जो आप ऊँची सीढ़ी चढ़ने वाले थे, उस सीढ़ी पे आप नीचे उतर के आ गए। तो इस चीज को आपको समझना होगा कि किसी पर भी इतना भरोसा ना करें कि भरोसे के सहारे ही आप काम करना शुरू कर दें, भरोसे के सहारे ही आप अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहें। कागजी कार्यवाहियाँ को करके आपको चलना चाहिए, कागजी कार्यवाहियाँ आप सबसे पहले करें, भरोसे के आधार पर किसी भी काम को शुरू ना करें, क्योंकि भरोसा कोई भी व्यक्ति आपका तोड़ सकता है। ये आपकी सबसे बड़ी चीज है जो आपको जीवन में मात देती है। एक और ऐसी चीज है जो इनके अंदर, जो इनकी एक अच्छाई भी है और ये इनकी एक बुराई भी है। यानी कुंभ राशि के जातकों में एक व्यक्ति को जांचने की, व्यक्ति को परखने की एक बहुत बड़ी समझ होती है। तो क्या होता है, ये व्यक्ति को ऑब्जर्व करते हैं और ऑब्जर्व करके वो उन बातों को निकाल लेते हैं, ऑब्जर्व करके उन बातों का पता कर सकते हैं जो व्यक्ति ने नहीं की है या जो व्यक्ति ने बोली नहीं है, उन बातों का ये जातक, ये लोग उनको ऑब्जर्व करके पता कर लेते हैं। लेकिन इसमें इनकी जो नेगेटिव चीज आ जाती है वो ये है कि ये सामने बोलने वाले होते हैं। ये एक अच्छी चीज होती है कि आप निष्पक्ष हैं या आप जो आपके मन में है वो आप बोल रहे हैं, लेकिन कई बार ये चीजें बड़ी नुकसान देने वाली होती हैं। इसी वजह से बहुत सी चीजों के बारे में, बहुत सी बातों में इनको गलत समझ लिया जाता है और ये जो इनको गलत समझा जाता है ये इनके व्यक्तित्व पर प्रभाव डालता है।
तो एक तो पहली बात तो कि आप अगर किसी को ऑब्जर्व करते हैं तो जरूरी नहीं कि आप उसे ऑब्जर्व करके उसके सामने ही वो बोल दें, या जो शब्द उन्होंने नहीं बोले हैं उस शब्द को आप बोल दें। तो अगर कुंभ राशि के जातक थोड़ा सा समझ कर, थोड़ा सा उन बातों को अपने पास रखें तो आप बहुत सी ऐसी चीजों से बच सकते हैं। बहुत से नेगेटिव थॉट्स लोगों के आपके बारे में जो राय बनती है उनसे बच सकते हैं। अगर आप जीवन में इन्हें देखें तो ये स्वतंत्रता वाले व्यक्ति माने जाते हैं जो कुंभ राशि के जातक हैं, चाहे वो स्त्री हैं चाहे वो पुरुष हैं। स्वतंत्रतावादी यानी कि अपनी बातों में भी स्वतंत्र होते हैं, कुछ भी बोलने से पहले बिल्कुल नहीं झिझकते हैं और उसी तरह से ये अपनी बातों को रखने में भी स्वतंत्र होते हैं, उसी तरह से ये अपनी बातों को बोलने में भी स्वतंत्र होते हैं और इसी वजह से बहुत से लोग इनसे ईर्ष्या करने वाले बन जाते हैं, इनकी बातों को काटने वाले होते हैं, इनकी बातों को नापसंद करने वाले होते हैं। यानी जो कुंभ राशि की कुछ ऐसी खासियत हैं जो अच्छी हैं वो इनके लिए बुराई का कारण बन जाती हैं, वो इनकी अच्छी बातें ही कड़वी बातें बन जाती हैं। तो अगर आप जीवन में कामयाबी पाना चाहते हैं तो आपको अपनी कुछ बातों पर ध्यान देना होगा। पहली बात तो ये कि किसी पर भी आंख मूंद कर विश्वास करने से आपको बचना है। कोई भी काम आपको करना है जीवन में, कहीं भी आपको अपने आप को प्रूव करना है तो सिर्फ और सिर्फ भरोसे के हिसाब से आप ना चलें, अपनी पूरी कागजी कार्रवाई करके आप चलें अगर आप वाकई में जीवन में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। दूसरी चीज है कि आप जब किसी व्यक्ति के बारे में अपने विचार रखते हैं, आपके मन में विचार आते हैं किसी भी व्यक्ति को जानकर, तो उन विचारों को अपने तक सीमित रखें। जरूरी नहीं कि वो विचार आप सभी को बताएं या उस व्यक्ति को भी बताएं। इससे आप अपनी जो दुश्मनी है उसको बढ़ा लेते हैं। यानी जो आपने उसके बारे में आपने जो सोचा है, जो परखा है आपने, उस परख को जरूरी नहीं कि आप बताएं, उसे अपने तक सीमित रखें। इससे क्या होता है, आप जबरदस्ती के कुछ शत्रु आप खड़े कर लेते हैं। और स्वतंत्रता सभी का अधिकार है कि हर व्यक्ति अपने आप में स्वतंत्र रहना चाहता है, लेकिन कई बार जो आपकी बोलने की एक प्रवृत्ति है, आप एक बड़े बुद्धिमान राशि वाले हैं, लेकिन जो आपकी बोलने की प्रवृत्ति है तो उस वक्त जब आप स्वतंत्रता से आप बोल रहे होते हैं तब आप कितने ही लोगों को अपनी बातों के जरिए, अपनी वाणी के जरिए दुख पहुंचा देते हैं जो आपके बारे में नेगेटिव हो जाता है। तो इन चीजों को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो निश्चित ही रूप से आप कामयाबी हासिल कर सकते हैं। कई बार हमारी जो पॉजिटिव चीजें होती हैं वो हमें नेगेटिव उनका प्रभाव देती हैं, तो इन चीजों को आपको समझना बेहद जरूरी है। और अधिक ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।